Hello everyone and welcome back to Accard Boost YouTube channel. My name is Kalpit Peerwal, All India Rank 1 in JEE 2017 and today I am going to tell you how to clear your backlog, okay? ये channel आपकी JEE preparation का one-stop solution है. यहाँ पर मैं आपको JEE selected जितनी भी tips, tricks, strategies है, motivations है और chapters को cover करने के क्या concepts है, क्या strategy रहने चाहिए, सब को share करता हूँ. So if you are a serious JEE expert, you must subscribe to this channel with your bell notification icon on. और अगले एक महिने तक मैं वापस से daily videos बनाऊँगा, ठीक है? तो आप लोग specially जो चैनल को रोज देखते हैं, आप लोग notification on कर लीजए, मैं try करूँगा morning time में रोज एक video upload करूँ on one important thing. कोई भी चीज यहाँ पर repetitive नहीं होती है, और कोई भी चीज यहाँ पर ऐसी नहीं होती है, जिससे आपका time waste हो, सारे चीज़े यहाँ पर useful information ही दी जाएगी. अगर आप मैंसे पढ़ना भी चाहते हो, यहाँ पर तो मैं आपको चीज़ें बताओंगा कैसे आप पढ़ सकते हो, अगर आप पढ़ना भी चाहते हो, तो only for my subscribers, I have brought a catboost subscription, जो काफी जादा affordable rates में आपको पूरी जए प्रफिशन कराएगा by me, and other IATians, और people from top colleges. तो बहुत affordable price है वो, आप जाके description में चेक कर सकते है, अकाटboost का subscription app मिल जाएगा आपको, more about it in the end. तो चले यार बात करते हैं, आज backlog के बारे में. तो backlog रहना J.A.S.P.R.E.N.S की life में सबसे बड़ी mistake होती है. क्यों होती हो, मैं बताता हूँ, देखो, backlog जो होती होती हैं, वो ऐसे compound होती जाती है, बढ़ती जाती है, इस लाएगा snowball जो एक mountain से roll हो रहा है. आपने 11th class के, अभी मैं बताता हूँ, जो बच्चे J.A.E. 2021 के लिए आप एक्जांपल प्रिपैर कर रहे होंगे, आपकी बहुत सारी 11th की backlog कहीं न कहीं होगी. और 11th की backlog की insecurity के चक्कर में, आपने 12th class भी इपनी वरबात कर रखी होगी, और 11th के topics पर depend जो 12th के topics करते हैं, वो तो आपको आपको आई नहीं रहे होंगे. ये कहीं सारी बच्चों की दिक्कत होती है, मुझे ये रोज डेली इस तरह का message Instagram पर आई जाता है, तो तीन वहीने बाद आपकी preparation इतनी आगे बढ़ जाए कि exam इतना पास आजाएगा, कि आपके पास समय ही नहीं होगा backlog क्लियर करने का, फिर आप ये सब करोगे, crash course ब्लाब्लाब्ला ये करने पड़ेंगे फिर, ठीक है? तो अभी इसे संभल जाओ, तो यहाँ पर मैं आपको बोलूँगा, आपको कुछ भी नहीं करना है यार, दिन के बस दो गंटे निकालो मेरे लिए, दिन के दो गंटे निकालो और उसको अपनी preparation में लगाओ, ठीक है? जो केवल backlog के लिए dedicated होंगे, अभी दो गंटे कहां से जाएंगे काम करो, एक आप आती है, यौर आर नाम करके, उसको इंस्टॉल करके अपने mobile के लिए यूसेज देखो कितना है, ठीक है? स्पॉंसर निया है, मैं स्पॉंसर वीडियो नहीं करता हूँ, मैं अपनी खुद की काम नहीं का स्पॉंसर करता हूँ, आप उस एप में जाना, और उसमें देखना आपने कित्ती देर mobile यूस किया, मैं लिक के दे रहा हूँ, आपके 6-7 गंटे इसली होंगे आदे बच्चों के, उस 6-7 गंटे को कम नहीं कर सकते हैं, तो आपको बस उस समय को वहाँ पर यूस करना है, और मैं जो करना है, तीन चीज़े उठाओ Physics के अंदर HC Verma, Maths के अंदर आपकी Coaching की Sheet, और Chemistry के अंदर आपकी NCRT for Theory and Coaching की Sheet for Questions and Problem Solving, इतना कर, और जो बच्चे हमाएं साथ पढ़ते हैं, Cat Boost वाले, आप लोग के लिए मैंने अल्रेडी Mentorship section में Backlog क्लियर कैसे करना हैं, using our subscription बता दिया है, और आप लोग के लिए ज़्य subscription बाले बच्चे हैं, आप लोग को कुछ भी नहीं करना है, बस binge watch कर देना है, मेरे lectures को, ठीक है, आप लोग के पास यह advantage है, मैंने वाप पे वीडियो बना दी है, वो देख ले रहा, mentorship section में, ठीक, now coming back to YouTube students, तो इन किताबों को आप उठाओ, और इन किताबों को यार आप एक physics, एक chemistry, एक maths का backlog क्लियर कर सकते हो, अब यहाँ पर backlog क्लियर करने का मतलब क्या है, यह भी आदे बच्चे को पता नहीं होता है, मैं बताता हूँ, backlog क्लियर करने का यह मतलब नहीं होता है, या या इरोडो के कुछन लगाने लग जाओ, उसका मतलब यह होता है कि यार पर ले जाना इतना मुश्किल नहीं होता है, ठीक है, आपको ample opportunities मिलेंगी December में, March में और मही में, जब आपका J-E advanced होगा, जब आपका J-E mean और board के बीच का period होगा, या board exam वाला period, और जब आपका J-E mean से पहले revision वाला period होगा, तब आपको ample opportunity मिलेंगी अपने concepts को अच्छे से polish करने की, लेकिन इक बार build तो करो concepts, तो आपको केवल इनकी basic चीज़े पढ़नी है, केवल theory पढ़नी है कि या basic क्या-क्या formula है इसके अंदर, क्या Newton's जैसे NLM की backlog है, जो मेरा favorite chapter है, NLM के अंदर आपको बस पता होना चीए, कि यार इसके अंदर क्या-क्या concepts थे, पहला आप बड़े-बड़े concepts है, इनकी बस आपको basic theory पढ़नी है, कि यार ये चीज़ कैसे काम करती है, और उस पर 4-5-4-5 question लगा लेना है, ये चीज़ सारी मैंने subscription वाले में कर रखिये, तो जो बच्चे subscription वाले, आप लोग सीधा भई देख लो, आप लोग ये सब मत करना, वो course में बनाई है इसलिए ता कि बच्चे की preparation में जो time pass करते हैं, उस अब खतम हो जाए और उनकी एकदम अच्छेस preparation हो, तो आप लोग को ये नहीं करना है, आप लोग के वल simple videos देखना बहुत हो जाएगा, और जो बाकी बच्चे है YouTube बाले, आप लोग को बस उसकी theory basic पढ़नी है, कि कुशन लगा लेने, ऐसी और में जाकर proof मत देखने लग जाना कि भई, moment of inertia का proof कैसे आया में देखता हूँ, उसका समय गया, वो समय 11th में आया था, अब नहीं करना हो, ठीक है, तो ये चीजों का ध्यान रखें, 11th क्लास के बच्चों को हलाएगी ज्यादा दिक्कत नहीं और वही करना है, ठीक है, वही करना है, ओके, केमिस्ट्री के अंदर बात करें, केमिस्ट्री के अंदर दो तीन तरह के चप्टा सोके एक तो फैक्चुल वाले, फैक्चुल वाले में कौन से आगए, प्लोग, प्रियोडिक टेबल वगएरा, वो सत्य यादी करने हैं, वो at आपका 11th class में ज़्यादा है भी नहीं, आपका IUPAC है, GOC है, और Organic 12 के अंदर main शुरुवती भी बाद में आएगी, आपकी main तो, तो Organic का इत्तर ज़्यादा पंगानी है, वो आप कर लोगे, उसमें मज़की नहीं है, फिजिकल के अंदर भाई, नुमेरिकल अच्छे से ल लग जाओ, C, अलफा स्केर, अपनवर्ण, मैंने सलफा को कैसे सॉल करते है, सिंपल सिंपल कुशन लगो यार, ठीक है, so what I am asking you to do is, कि अगले दो से तीन महीने के अंदर, केवल बेसिक पेसिक चीज़े, एट लिस्ट आप पढ़ डालो, इत्ता भी कल लोगे, आपके पास आगे, बहुत सार टाइम रहेगा, यार, मैंने पहले भी ये चीज़े बोल रखी है, बच्चे करनी रहे, action नहीं लोगे, तब तक कुछ नहीं होगा, ऐसी वीडियो से बनाता जाओंगा, और आपको केवल अपना समय बरबाद करते जाओंगे और पढ़ोगे नहीं, ठीक ह है, तो आप प्लीज इस चीज़ पे ध्यान दीजिए, ओके, और एक बात और मैं बता देता हूं इस वीडियो के अंड में, कि बैकलॉग क्लियर कैसे करनी है, आप सबको पता है, आप सबको पता है कि मेरी बैकलॉग क्लियर नहीं हो रही है, क्योंकि मैं पढ़ाई नहीं कर अजिक है, हमें नहीं हाँ कि हमारी बैकलॉग है, हमारी पिरपेशो अच्छी चल रही है, मैं तो पबए घ्लोग है, जो भी पता नहीं बैहन हुआ यह हूं, घक है, तो वह और सब में कना गरो और नहीं थे क्लिए हो हो यह अप्ने वाता ही का बाता, क्लिए है। ठीक है, so I hope this was a good reminder, है ना, तो मैंने आपको क्या-क्या बोला, मैंने आपको बोला कि केवल 3-4 किताबे उठाओ यार, जो आपको फेवरेट लगते हैं, मेरी साफ से हैं है, मेरी साफ से हैं हैं है, केमिस्ट्री के अंदर, प्रैक्टिस के लिए आपकी कोचिंग शीट हो गई, है ना, या बोक्स के अंदर भी कोई से भी उठा लो, यार, पी बहादर उठा लो, प्रैक्टिस के लिए, ठीक है, और ठीक है, और थियोरी अगेरा के लिए आपकी, कोई भी एक अच्छी पब्लिकेशन उठा लो, अरियन से इंगेज, whatever you want, ठीक है, देखो, बोक्स का इत् exercise 2, exercise 3, जो coaching sheets में होते हो, मत लगाने लग जाना, exercise 1, जिसमें simple formula based question होते है, वही लगाना, इतना करने को ही कह रहा हूं मैं, I am not even asking you, कि रोडो लगाना लग जाओ, ठीक, so I hope you took some value out of this video, ठीक है, तो आपको मैं बता देता हूं, जो बच्चों को, या जिन बच्चों को ऐसा ल subscription best तरीके से कर सकते हो, उसी के लिए ही मैंने आपके लिए subscription launch किया था, ठीक है, और ये इंडिया का one of the most affordable paid subscription है, ठीक है, आप उसको लोगे कोई बहुत जादा उसकी fees भी नहीं है, compared to other coachings जहाँ पर आप जाते होगे, ठीक है, और वहाँ पर आपको मैं जो बता रहा हूं, उ इनके lectures आप enjoy कर सकते हो, ठीक है, आपके लिए हम test series भी करवाएंगे, आपके लिए DPPs भी लेके आएंगे, सब कुछ हो रहा है, ठीक है, बच्चे बहुत ज़्यादा उसको यूस भी कर रहे हैं, और अभी उसकी cost काफी affordable भी आप जाके उसको ले सकते हो, description के अंदर app, website, iOS, इस तीनों का link दिया हुआ है, तीनों में जाके आप register कर सकते हो, please hurry up, हमारा पहला टेस्टम कंडर्ट कराने वाले हैं, और आपकी preparation का time जाता जा रहा है, कहीं सारे लोग पता है क्या करते हैं, जैसे पिछली बार भी क्या हुआ था, जैसे भी J2020 की बात करें, कहीं सारे बच कि कुछ न कुछ लगाते हैं कि यह कर लो number आजाए, वो कर लो number आजाए, कोई बोलता है कि भाया, NCRT का link भेज़ दो, मैंको literally ऐसा में तो जाए, भाया, मैंको books का link भेज़ दो ना, मैं लोगा 10 दिन बच्चे क्या books का link, deliver रही होंगी तेर गर पे, ठीक है, तो please आपको यह सब चीज़े करनी है, अभी से कर लो, आपको कोई भी books वगरा start करनी है, अभी से करो, कोई भी आपको subscription लेना है, हमारा किसी का भी अभी जाके लेलो, बाद में कम time बचता है, time is more important than your money, ठीक है, so thank you यार, अगर वीडियो पसंद आई तो like करना, है ना, मैं इस तरह की वीडि Secondly, don't forget about your dream, don't forget about your goal, distraction free होके पढ़ाई करनी है, यह मेरा ultimate goal है, ठीक है, मेरा ultimate goal यह है, आप में से max to max बच्चे बहुत अच्छे engineers बन पाए, इसलिए मैं J से लेके engineering सब पर वीडियो बनाता रहता हूं, different channels पर, okay, और कोई बच्चा है, अगर नीट आस पर नेंट हो, तो उसके อง का अच्चे बनाता है, यह में